नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल के अंदर आपका स्वागत है। दोस्तों, कुछ पक्षियों के अंदर अनोखी ताकत, अनोखी शक्ति देखने को मिलती है जो आपको पता नहीं होता, लेकिन उनके अंदर चमत्कार होता है और चमत्कार को नमस्कार है। हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा गोरैया आपके घर के अंदर आसानी से घोंसला बना देती है और घोंसले के अंदर अब वह अंडों को रख देती है। आ, दोस्तों आ, लेकिन आपने देखा होगा कबूतर भी आपके घर के अंदर घोंसला बना देता होगा, लेकिन आप इस वीडियो को देखना पूरा, आपको हम एक अलग ही सच्चाई बताने वाले हैं। आ, दोस्तों, आपने देखा होगा कि कोयल कितनी शातिर होती है, वह अपने अंडे कभी भी अपने घोंसले के अंदर नहीं रखती है। कोयल अपने घोंसले के अंडे भी कबूतर आप कोए के अंदर रख देती है और कोआ अपने अंडे समझकर कोयल के बच्चों को भी पाल देता है, उनके अंडों को सेकता है और उनको बड़ा करने के बाद उसे पता चलता है कि वह तो कोयल के घोंसले के अंडे थे। इसी प्रकार क्योंकि कोए का घोंसला बड़ा सुरक्षित माना जाता है, कोए का घोंसला आपको आसानी से देखने को नहीं मिल जाएगा, क्योंकि कोआ जितना ज्यादा हो सके इंसानों से दूर अपने घोंसले को बनाता है, क्योंकि उसके घोंसले के अंदर चमत्कारी चीज निवास करती है। इसी वजह से उसका विशेष कारण होता है। वह चीज दोस्तों अगर आपको मिल जाए तो आप रातों रात मालामाल हो जाते हो। दोस्तों, कोए को बड़ा ही संवेदनशील जानवर माना जाता है। जब आपने देखा होगा आपके घर के अंदर कोई शुभ काम होने वाला होता है, कोई अच्छा समाचार आने वाला होता है, तब कौवा आपके घर के द्वार पर अपने आप ही बैठकर चिल्लाने की आवाज करता है, तो उस समय आपको सुखद या दुखद समाचार मिल जाते हैं। इसीलिए कुएं को सकारात्मकता या नकारात्मकता का घोतक माना जाता है। दूसरा, जब श्राद्ध पक्ष होता है आपको कुएं नहीं दिखते, लेकिन अचानक श्राद्ध पक्ष होते हैं और आपके घर के अंदर किसी व्यक्ति का श्राद्ध होता है तो कुएं अपने आप ही आ जाते हैं, तो वह आपके पितरों के द्वारा दूत बनाकर भेजे जाते हैं। तो दोस्तों, इनके अंदर गजब का पावर माना जाता है। ये इसीलिए अपने अंडों को इंसानों से काफी दूर रखते हैं, क्योंकि कोए अपने बच्चों को जो अपने अंडे होते हैं उनको एक विशेष ताकत देना चाहते हैं, जिसकी वजह से कोयल भी अपने अंडे कोए के घोंसले के अंदर छोड़ देती है। आपको क्या करना है, उस घोंसले से एक चीज को उठाकर लेकर आ जाना है। वह चीज दोस्तों चमत्कारी एक मणि होती है, जो देखने के अंदर आपको सोने की भांति चमकदार दिखाई देगी। लेकिन दोस्तों, आपको इस बात का ध्यान रखना है, आपको इस उपाय को करने हेतु सबसे पहले हमारी यही चेतावनी है, ना तो कोए के घोंसले को नुकसान पहुंचाना है, ना किसी प्रकार के जानवर को नुकसान पहुंचाना है, ना उनके अंडों को नुकसान पहुंचाना है। इस बात का आप जरूर ध्यान रखें।
अब आप क्या करें, आपके आसपास कोई कुएं का घोंसला है तो आप समय समय पर उसका ध्यान रख रहे रहें। जब कौवा अपने अंडों को जन्म देगा, उसके सातवें दिन वह एक मणि लेकर आता है। वह मणि कहाँ से लेकर आता है, आज तक किसी को पता नहीं चला कि वह मणि उसे कहाँ से मिल जाती है। हर बार अंडे जन्म देता है और हर बार उसके पास एक मणि आती है जो सोने की भांति चमकती रहती है। रात के समय उसके अंदर से अपने आप ही लाल रंग की रोशनी निकलती है, तो सुबह उसके अंदर जो गोल्डन कलर होता है सोने का, सोने की भांति पीलापन से वह मणि चमकती रहती है। वह दोस्तों उन अंडों का सेक करती है, अंडों के साथ ही रहती है और वह उसके अंडों के अंदर वह जो सकारात्मकता नकारात्मकता का दिव्य गुण होता है, उसके अंदर एक ओजस्वी गुण होता है, उसका निर्माण करने का काम करती है। वह जब आप उठाकर लेकर आएंगे तो कौवा दूसरे लेकर आ जाएगा। इसीलिए हम कहते हैं कि आप इसको लेकर आएं, इसके अलावा किसी प्रकार का नुकसान आप नहीं पहुंचाएं। तो आपको शनिवार के दिन आपको जाना है, शनिवार के दिन का ही चयन करना है, दूसरे वार का ध्यान रखें। शनिवार के दिन आप जाएं, कौए के घोंसले को देखते रहें निरंतर, जहां आपको वह मणि मिल जाए आपको उस मणि को उठाकर अपने घर लेकर आ जाना है। और उस मणि को इस बात का ध्यान रखें, सीधे हाथों से इसको स्पर्श नहीं करना है, अन्यथा उसकी वरीयता समाप्त हो जाएगी। आप उसे किसी चीज के माध्यम से पकड़ें और इसे आप किसी चांदी की डब्बी, पीतल की डब्बी या तांबे की डब्बी या इनका लोटा भी हो तो इनके अंदर डालकर ही आपको अपने घर लेकर आना है। सीधे हाथों से आपको स्पर्श नहीं करना। इसे लेकर आएं और इसे आप अपने घर के अंदर ऊंचे स्थान पर, गले के ऊपर, आपके धन रखने के स्थान पर रख दें। और दोस्तों जैसे जैसे यह मणि आपके वहां पर रहती है, आपके जीवन के अंदर अपने आप ही नकारात्मकता को दूर करती है, ओजस्व को बढ़ाती है, आपके जीवन के अंदर धन धान्य का उपाय बढ़ाती है और उसका फायदा लंबे समय तक आपकी कुंडली के अंदर देखने को मिल जाता है। तो उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। जय श्री राम।